क्या आपको पता है कि आप Free Fire in-game ID के अंदर अपना real photo लगा सकते हो मतलब अपना real photo चाहो तो भी लगा सकते हो या फिर अपना logo चाहो तो भी लगा सकते हो मतलब आप जो photo चाहो वो आप game ID के अंदर लगा सकते हो प्रोफाइल में ये आप कैसे कर पाओगे वो सब कुछ मैं आपको बता दूँगा आज के इस वीडियो में अभी आपको पता होगा कि free fire के अंदर gold coins का value कितना ज़्यादा बढ़ गया है मतलब diamond से भी ज़्यादा value हो गया भाई coins का क्योंकि coins से जो है आप बहुत कुछ दे सकते हो भी free fire के अंदर धीरे धीरे करेके ये और भी ज़्यादा gold coins का demand बढ़ने वाला है एन अभी के time पे बंदे और ज़्यादा gold coins ढून रहे हैं कैसे उनको और ज़्यादा यहाँ पे gold coins मिलें तो tension नालो guys आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा trick बताने वाला हो जिससे आप लोग unlimited gold coins ले सकते हो free fire के अंदर ये मदद से आप यहाँ पे जो है 50,000 तक gold coins collect कर सकते हो एक बार में ये सारे trick को use करके एन एक और बात guys मैं यहाँ पे आपको यह नहीं बताने वाला हो कि आपको जो है पे gold experience card को खरीदना चाहिए 100% 50% को एन उसके बाद आपको खेलना पड़ेगा नहीं भाई मैं आपको ऐसा trick बताऊंगा जिसके मदद से आप claim करके जो हैं पे gold coins ले सकते हो तो सब कुछ मैं आपको बता दूँगा वीडियो में बने रहो वीडियो काफी जाद मज़ेदार होने वाला है आजका तो वीडियो को like जर से कर देना एं चैनले को भी subscribe कर देना तो वीडियो में आके बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ मुझे एक application के बारे में पता तो आजका वीडियो का topic है Top 10 Socking Glitches You Don't Know in Free Fire तो नमबर 10 पे आता है आपको पता होगा कि Orion केरेक्टर जो है एनिमी से HP खीचता है मतलब वो उसका health यहाँ पे खीचता है यह चीज बस हमको बताया गया है मतलब दिखाया नहीं गया भाई हमें exactly देख नहीं सकते कि कैसे Orion केरे पूरे detail में देख पाओगे एन इसे करने के लिए simply आपको जो है उस character का ability को यूज कर देना है Orion केरेक्टर का ability को यूज करते ही आपको जो है अपना net को off कर देना है कुछ देर के लिए एन आप देख पाओगे कि तभी सारा animation off हो चुका होगा मतलब जितने भी animation रहेगा Orion के लेकिन एक ही animation यहाँ पर जो है रहेगा जो एनिमी से HP खीच रहा है ठीक है वह animation जैसे आप दूर जाते जाओगे एस एनिमी से वह line बड़ा होता रहेगा धीरे-धीरे करके मतलब simple short में बताओ तो यह animation एक line जैसा होगा जो की आपको exactly दिखाएगा कि कैसे Orion character दूसरे एनिम जो है कम होता है बहुत बुरा लगता है क्योंकि भाई हम कुछ mode खेल नहीं सकते हैं कुछ देर के लिए हम लोगों को जो है clay squad या फिर rank mode से बेन कर दिया जाता है और यह बोल दिया जाता है कि भाई पहले honor score बढ़ा के आओ फिर जाके आपने खेलना clay squad या फिर rank mode और आपक जो है यहाँ पर 4-6 या फिर 8 तक के honor score minus हो सकते हैं सिर्फ एक game से और वैसे अगर 2-3 game बेग कर दिया दें समयजी जाओ भाई यहाँ पर 20-25 का honor score कम हो जाएगा और वहीं पर दूसरे साइड आगर आप यहाँ पर normal rank mode या फिर normal CS mode खेलके honor score बढ़ाने का सोच रहे हो देन आ जो है यहाँ पर match खतम होने का कम से कम 15-20 minute लगता है मतलब 15-20 minute में आपको बस एक ही plus मिलेगा honor score क्योंकि एक match भुया होगा तो एक ही honor score plus होगा and minus होता है दिन भाई 8 honor score तक minus हो जाता है एक ही बार में तो ऐसे में आपको अपना honor score को फिर से 100 तक लाने के लिए बहुत ज्या बाई यह कैसे है मतलब अब यह आपने बोला कि भाई एक मेंच खतम होने के लिए 15-20 minute लगता है तो 15-20 minute करने के बाद एक मेंच खतम होगा तो एक ही honor score मिलेगा मतलब एक मिनट में एक honor score कैसे मिल सकता है आप लोग सोच नहीं होंगे तो इसको करने के लिए किस्पिसल मोड जिसका नाम है रस्ट ठीक है यहां पर आप लोग को फाइंड करना है एक मिनिट पर यहां पर गेम खतम हो जाएगा अगर आप उसको नहीं ढूंद पा रहे हो तो इसका कोड बी में आपको दे दता हूं ठीक है यह कोड़ अपने सर्च करना आप यहां पर आसानी से आपको लिटर्ली गाइस आप इस गेम मोड में बस एक मिनिट खेल कर ही एक और बढ़ा सकते ओढ़ा यह इस्टार्ट होते ही खतम हो जाता है में अधिल मतलब आता है भाई एक ऐसा ग्लिच जिसको देखकर आप लोग सोख हो जाओंगे मतलब आप लोग सोचोंगे भाई यह तो इंपोसिबल है मतलब कैसे हो गया यह तो आपने देखा होगा कि फ्रीफार के अंदर बाइक में जो है करेक्टर कैसे बेटते हैं मतलब दो टांग यहां प तो भाई सेमी तरीके से आप बाइक में बेटती हैं अभी में आपको ऐसा ग्लिच के बारे में बताने वाला हूं जिसके मदद से करेक्टर बस बाइक के एक ही साइड बेट सकते हैं इसको करने के लिए आपको यहां पर विंडो के पास चले जाना है कोई सबी विंडो के प आपस आजाओगे आप देखोगे भाई आप बाइक पर बेट चुके वे और भी एक ही साइड पर मतल्ब दो साइड पर ने ठीक है ऐसे देख सकते हैं एक ही साइड पर तो भाई यह आपको बहुत ज़्या बहुत नया भी लगेगा मतलब यह फ्री फायर में पहली बार हो क्योंकि बाइक पर ऐसे पोजिशन पर बेटना अकसर हमने रियल लाइफ में देखाता लेकिन गेम के अंदर भी नंबर साथ पर जो गलीच आता है अगर मैं आपसे कहूं कि आप दिवार के आर पार हो सकते हो बिलकुल हेकर की तरह मतलब जिस तर किसे हेकर भाई आप दिव और है जिक के एस घर के की कोने में आपको आजाना है एंन आपको ट्राय करना है भागने का मतलब आप यहां पर जो है चल की नहीं भाई तरह के मतलब इस तरह के मतलब उपर चले जाते भाई खुद बखुद तो इसको करने के लिए simply आप आ जाना है और आपको विंडो के पास चले जाना है और आपको यहां पर जो है दो काम एक ही टाइम पर करना है ठीक है जैसे आप जम करोगे सेम टाइम के अंदर आपको गेम को मिनिमाइस कर देना है एक सेकेंड का भी गेप नहीं होना चाहिए ठीक है नहीं तो यह ट्रिक काम नहीं करेगा तो जैसे आप लोग सेम टाइम के अंदर गेम को मिनिमाइस कर देते हो एक दो सेकेंड के लिए फिर उसके बाद फिर से आ जाना एन आप देखो कि भाई आप उपर पहुँच चुक या तो छोटे हो सकते हो या फिर बड़े हो सकते हो मतलग अब यकटाईम पर क्या है बाई बिल्डिंग्स जो है भाई केरेक्टर से ज्यादा बड़े हैं लेकिन आप ऐसा कर सकते हो ने से Coronavirus शोटे होस को एक ही मोड के अंदर होगा जो कि Craft Laan Amore ये इसके अंदर ही हूगए तो buildings अगरा का जितने भी size रहेगा भाई उसका सब कुछ छोटा हो जाएगा और आप बड़े दिखने लगोगे कुछ इस तरीके से और वहीं पर अगर आप इस scale को बढ़ा देते हो मतलब खीज देते हो आगए की तरफ यह सारे buildings बड़े हो जाएगा और आप बहुत ज़्यादा चोटे हो जाओगे मतलब आप चोटे लगने लगोगे और buildings और भी ज़्यादा बड़े लगने लगेगा हाई एक मजे के लिए use कर सकते हो आप लोग इतना ये useful है नहीं नमबर चार पे आता है भाई एक ऐसा जिसको देख के आप लोग जो है आप आपका सर घूमने लगेगा भाई ऐसे कैसे हो गए आप लोग सोचोगे तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि भाई आप लोगोंने जो है highest streak कितना देखा होगा मतलब 99 obviously क्योंकि भाई चाहे आपका 200 हो जाए या फिर आपका 300, 400, 500 हो जाए ठीक है आपका streak 99 plus ही दिखाएगा 99 plus से जो है और जड़ा streak नहीं दिखाता है ठीक है वही last है लेकिन गाईस मैं अगर आपको बोलू कि मैंने एक ऐसा streak देखा है जो की 467 है भाई उसका streak उस बंदे का एन लिटरली गेम में सब ने देखा है ठीक है जी हाँ गाईस यह हुआ है आसिव गेमर के live stream में जब वो live stream कर रहे थे तब ही जो है उपनेंट में ऐसा बंदे आ जाते है मतलब 4 squad आते है उन में से जो है एक बंदे का streak भाई 467 होता इस ट्रीक है वो लिटरली दीख रहा था ठीक है ऐसा नहीं कि भाई ग्लीच हो कोई भी मतलब 9 प्लास दीख के फिर अचानक से चले जाए ऐसा नहीं पूरा गेम के अंदर ही वो 467 इस ट्रीक दीख रहा था तो भाई मेरे को तो काफी जादा सोकिंग लगा यह कैसे हो सकता है मंदल बहुत बड़ा ग्लीच है यह लेकिन जो भी हुआ है पहली बार हुआ है नंबर 3 पर जो पॉइंट आता है इसका में मोटिव है बनी बंडल ठीक है तो आपने अगर बे एक संकेत है मतलब बनी बंडल पूरा जूंड में आएंगा भी ठीक है मैं जूंड के क्यों बात कर रहा हूं कि भाई एक बनी बंडल नहीं अभी जो है आपर मैंने रिसर्च किया तो पता चला कि बहुत ही जल्द बनी का जो है बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है इंड सर्वर में होगा देन यहां पर जो है पांच बनी बंडल एक साथ आएगा जिहां गाइस पांच बनी बंडल एक बनी बंडल नहीं सब कुछ सेव होगा लेकिन कलर डिफरेंट होगा सबका एन उन में से एक बनी बंडल है यह ब्लेक बनी बंडल तो मेरे को पता नहीं ऐसा क कौन सा bundle जो है आप गरीना free में दे सकता है, मतलब अगर देना चाहे, तो या फिर कौन सा देना चाहिए गरीना वालों को, मुझे बताना नीचे comment section में, तो भाई अभी आते है unlimited gold coins trick के उपर, कैसे आप लोग जो है आप फ्री fire के अंदर, gold coins बहुत ज़ादा मातरा में ले सकते हो, तो यहाँ पर जो है सबसे पहले से सुरुआद करते हैं, यहाँ पर एक surprise loot crate आपको मिलता है daily, अगर आपको याद हो तो, भाई यह बहुत सारे बंदे उसी time पर open कर देते हैं, या फिर कुछ बंदे रग भी देते हैं गलती से, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर रग दिया है, भाई मेरे पास 30 से भी ज़्यादा यहाँ पर surprise loot crate है, जो कि हमको daily मिलता है, यहाँ आप में से बहुत सारे बंदे इसे daily open भी करते हैं, कुछ को coin मिलता होगा है, महिने के लिए, जैसे मैंने यहाँ पर 37 loot crate जमा करके रखाए ठीक है, अभी मैं इसको open करने वालो हूँ, आपको दिखाऊंगा भाई, कितना मुझे gold coin मिलता है, बस 37 करेट से ही, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, खोलोगे देना, अगर आप यहाँ पर 500 यहाँ पर 1000 boxes खोल लेते हो, आपको तो 30-40 अजार तो ऐसे इधर से ही मिल गए, ठीक है, बाकिट ट्रिक्स तो ही, इधर से ही आपको इतने मिल गए, याद रखना collect करके सब कुछ एक साथ ही खोलना, मतलब 30 से जब ज़्यादा हो, तभी try करना यह एक साथ खोलनेगा, उससे कम में नहीं, भाई collect करते रहो, second number पर आता है कि आपको एक अच्छा guild में होना है, क्योंकि भाई यह बहुत ज़्यदा जुरूरी है, क्योंकि जिस guild में आपको regular players मिलेंगे खेलने के लिए, आप जिसके साथ regular खेल सकते हो, इससे क्या होगा कि भाई teamwork जो की है, गिल्ड के अंदर वो उसका level up होगा, जो teamwork chest है, ठीक है, इसको आपको level 4 तक complete करना है, जिसके वज़न से आपको यहां सबे 20,000 तक के gold coins मिल जाएंगे, जैसे हमारे guild का level 3 तक को तो सबको मिल चुका है, फ्री का gold coins यहाँ पर देख सकते हो, मतलब इतने सारे gold coins फ्री में मिल चुका है, लेकिन यहाँ पर level 4 जैसे होगा, 5,000 का gold coins एक साथ मिल जाएगा, तो यह भी बहुत, मतलब अगर आप इसको सबको total करते हो, यह लगभग 20,000 gold coins होते हैं, जो कि आपको free में मिल रहा है, बस guild players के साथ खेलने में, इस चीज को complete करने में, अगर आप लोग जो हैं आपे guild के लिए ही, चालिश डॉक्टे कलेक करोगे खुद से, देर आपको हर Friday पे आपको मिलेगा 2000 gold coins, ठीक है, तो यहां से भी भाई फाइदा, मतलब 20,000 से उपर तो भाई, आप लोग guild से कमा रहे हो बस, तीसरा है कैसा मज़ेदार gold coin trick बताने जा रहा हो, जो की बहुत ही कम लोगों को पताईए, एन आपको यह करने के लिए भाई, custom में click करना है, ठीक है, craft land में जाना है, और वहाँ पे click करना है, उसके बाद आपको एक home का option आएगा, एन उसमें फिर से आपको click करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो, जो की craft land को जो rank है, उससे complete करने पर आपको कितना ज़्यादा gold coin मिल सकता है, मतलब यह बिल्कुल सेम है, जिस तरी किसे हम लोग full map में rank पूस करते हैं, या फिर clay squad में, उससे तरी किसे आपको rank को plus करते जाना है, और उसके बदले आपको gold coins मिलेंगे, लेकिन आपको खेलना पड़ेगा, और आपको complete करना पड़ेगा, अगर आपको gold coins चाहिए, क्योंकि इधर से आपको 30,000 से ज़्यादा gold coins मिल सकता है, बस आपको इस mode में आके rank पूस करना है, और सेम इसी तरीके से आप लोग full map में भी कर सकते हो, ठीक है, जब आप लोग full map में rank पूस करते हो, तर आप जाना, यहाँ पर view all पे क्लिक करना, यहाँ पर भी बहुत सारे gold coins मिलते हैं, ज़से आपको rank पूस करने के लिए, ठीक है, यहाँ पर आप लोग देशे दो, डाइमन 4 तक कितने सारे gold coins मिल रहे हैं, मतलब यहाँ पर अगर आप इस सब को total करोगे, यह 5000 से भी ज़्यादा gold coins होते हैं, मतलब यह बस full map के मान लो, एन इसी तरीकी से same clay squad में भी होता है, clay squad में भी आप लोग जाओगे, उधर rank push करने पर, उधर भी आपको gold coins मिलता है, मतलब 50% लोगों को पताओगा और 50% लोगों को नहीं बताओगा, तो जब भी हम लोग booyah pass purchase करते हैं, या फिर आप लोग free pass में खेलते हो, तो इन वहाँ से भी gold coins collect कर सकते हो, इस free pass में से भी आप लोग gold coins कुछ gold coins तो collect करी सकते हो, जादा नहीं तो यह पर आपको थोड़े बहुत मिली जाएंगे gold coins उदर से ही, ठीक है और मेरे यहाँ पर जो है, बुया पास purchase किया था, और मेरे सब कुछ यहाँ पर एक ही साथ claim किया, तो मेरे को देखो भाई, 1700 gold coins मिल गया, बस बुया पास claim करने पर, तो भाई, यह 5 trick को use करके, आप gold coin को claim कर सकते हैं, बहुत सारा, मतलब बहुत सारा, आपको यहाँ 50,000 से भी ज़्यादा gold coins मिल सकता, यह सारे trick को अगर आप यह लोग यूज करोगे तो, and finally, number one पर जो glitch आता है, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ, भाई, आपका अपना profile photo, कैसे game ID के में लगेगा, ठीक है, कैसे game profile में लगेगा, and यह trick को करने के लिए, simply आपको जो है, आपके account में, आपका जो account connected है, free fire से, ठीक है, चाहे वो free facebook account हो, चाहे वो google account हो, या फिर चाहे वो wiki account हो, ठीक है, उनका profile picture आपको change करना पड़ेगा, जैसे मैंने यह account जो है, अपने google account से connect किया है, तो फिर मैं अपना google account का, जो है आपे change करूँगा, भाई, profile picture, यहापे पहले आप लोग देख सकते हो, क्या था, अभी मैंने change किया, तो यहापे जैसे मैं change करके, दुबारा से game को login करता हो, यहापे आप लोग देख सकते हो, कि भाई, select करने का option आ चुका है, अवदार में, मतलब मेरा logo, जो मैंने logo लगाया, गूगल account में, ठीक है, वो logo यहापे दिख चुका है, मेरे को, जैसे मैं इसको click करूँगा, अभी, अभी, आप अपने ID में नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा ID, जो है, सारे के सारे Indian server में है, अभी टक यह trick, या फिर glitch के लोग आया नहीं है, यह बाकियों के server में available है, ठीक है, जैसे कि भाई, Singapore server हो गया, उसमें जो है, यह available है, आप लोग देख सकते हो भाई, उसमें अभी हो रहा है, ठीक है, एन आप लोग बहुत जल्दी यह Indian server में भी आ जाए, क्योंकि यह बहुत बढ़िया लगेगा, जब अपना photo आप लोग जो है, गेम ID के अंदर लगाओगे, तो आप लोग excited हो की नहीं भाई, इस glitch के लिए, फिर इस trick के लिए, मुझे बताना नीचे comment section में, यहां तक वीडियो देख रहे हैं, तो हर कोई बंदा comment करके जाना, भाई, मतलब ज़्यादा comment करो, share करो, ठीक है, तो yes guys, यही था आज का यह वीडियो,